जय हिंद दोस्तों, welcome to VIP civil guru. तो जैसा कि आप लोग को मालूम है कि SSC JE की सीरीज़ हमारी चल रही है, जिसमें हम प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन डिस्कस कर रहे हैं SSC JE 2022 के लिए। और हमारा स्लोगन भी है कि एग्ज़ाम कोई भी हो क्वेश्चन हमारा होगा। तो जिसमें हम 2004 से लेकर के 2021 तक के जो भी हमारे प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन है, प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन हैं, वो हम अपने सब्जेक्ट वाइज और चैप्टर वाइज डिस्कस कर रहे हैं। आज हमारा सेकंड लेक्चर होगा building material and construct concrete का, आप कह सकते हो कि सेकंड लेक्चर हमारे पास होने वाला है। तो चलिए स्टार्ट करेंगे। आप लोगों को मालूम है स्टोन टॉपिक हमारा चल रहा था, उसके कुछ क्वेश्चन हम अपने कंप्लीट कर चुके थे। आज हम नेक्स्ट क्वेश्चन अपना देखेंगे। तो आज का फर्स्ट क्वेश्चन हमको क्या बोल रहा है, crushing strength of a good building stone should be more than. तो क्रैशिंग स्ट्रेंथ जो होती है, अगर मैं हम बात करें तो क्रैशिंग स्ट्रेंथ को मैंने आप लोगों को लास्ट वीडियो में भी समझाया था। एक चौक का हमने एग्जाम्पल लिया था कि किसी भी मटेरियल की क्रैशिंग स्ट्रेंथ से मतलब होता है कि जैसे कि चौक का हमने एग्जाम्पल लिया था स्कूल में, जो चौक होती है जिसे बोर्ड पे हम लिखते थे, तो वो अगर हमारे पैर के नीचे आ जाए और पैर के नीचे आने के बाद उसका क्या हाल होगा, आप उस चीज़ से उसको समझ सकते थे कि उसकी क्रैशिंग वैल्यू कितनी होती थी चौक की। वहाँ पर उसकी क्रैशिंग स्ट्रेंथ बहुत कम होती थी, इसकी वजह से वो एक पाउडर फॉर्म में कन्वर्ट हो जाती थी। तो अगर हम बात करें एक बिल्डिंग स्टोन की, जो हमारे पास एक गुड गुड बिल्डिंग स्टोन होना चाहिए, उसके पॉइंट ऑफ व्यू से क्रैशिंग स्ट्रेंथ कितनी होनी चाहिए। तो लास्ट वीडियो में मैंने आप लोगों को बताया था, अगर मैं आपको यहाँ पे फिर से मेंशन करके दूँ पॉइंट वो, तो क्रैशिंग स्ट्रेंथ मैंने आप लोग का बोला था, जो क्रैशिंग स्ट्रेंथ होती है, मैं लिख दे रहा हूँ फिर से, क्रैशिंग स्ट्रेंथ हमने बोला था कि 100 मेगा पास्कल होनी चाहिए, ठीक है। और मैंने बोला था इसी को हम इस तरीके से भी लिख सकते हैं कि 1000 किलोग्राम पर सेंटीमीटर स्क्वायर, क्योंकि एग्जाम में इस तरीके से भी क्वेश्चन पूछ लिया था, क्योंकि 1 mega pascal is equal to जो होता है वो 10 किलोग्राम पर सेंटीमीटर स्क्वायर होता है। साथ में मैंने आपको ये भी बताया था कि जब हम इसको परफॉर्म करते हैं तो इसका जो साइज़ हम लेते हैं, जो स्टोन का साइज़ लिया जाता है इस टेस्ट को परफॉर्म करने के लिए, क्रैशिंग टेस्ट को परफॉर्म करने के लिए, वो 40 बाई 40 बाई 40 एम एम का जो क्यूब होता है हमारा स्टोन का, उसको हम लेते हैं। और साथ में इसको 72 आवर्स के लिए, 72 आवर्स के लिए हम क्या करते हैं, इसको वाटर के अंदर प्लेस कर देते हैं। और फिर इसके बाद में हम क्या करते हैं, 5 एम एम की जो होती है वुड की क्या कर देते हैं, जो आपका वुड होता है, आप उसको माइका बोल सकते हो, प्लाईवुड बोल सकते हो, उसकी हम कवरिंग कर देते हैं। और then हम उस पर क्या करते हैं, लोड अप्लाई करते हैं। और लोड अप्लाई कितना करते हैं, तो 14 मेगा पास्कल पर मिनट के हिसाब से हम उस पर लोड अप्लाई करते थे। इतना लोड अप्लाई करने के बाद किस वैल्यू पर जो है हमारी जो स्टोन है वो क्रश कर जा रही है, उसी को हम क्या बोल देते थे, उसकी क्रशिंग स्ट्रेंथ बोल देते थे। तो गुड बिल्डिंग स्टोन के केस में जो हमारे पास होती है, अगर बात करें तो सही आंसर जो हो जाएगा हमारे पास वो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। 100 मेगा पास्कल हमारे पास कम से कम जो है उसकी स्ट्रेंथ होनी चाहिए। क्लियर है? तो देखो ये क्वेश्चन दो बार हमारा रिपीट हो चुका है। तो SSC JE में क्या है, क्वेश्चंस रिपीट्स होते हैं, तो ऐसा नहीं कि आप एक भी क्वेश्चंस को लाइटली लोगे और उसको इग्नोर कर दोगे, ठीक है। इसकी पीडीएफ टेलीग्राम चैनल पर मैं आपको दे दूंगा, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया, वहाँ से जाकर के आप टेलीग्राम ज्वाइन कर लो।
हम नेक्स्ट की बात करते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व की। यहाँ पे बोल रहा था most suitable stone for building piers is, जो हमारे बिल्डिंग पियर्स होते हैं उसके पॉइंट ऑफ व्यू से अगर हम देखें तो एक अच्छी स्टोन हमारे पास कौन सी होगी? ग्रेनाइट होगी, लाइम स्टोन होगी, सैंड स्टोन होगी या फिर मार्बल होगी। सबसे पहले ग्रेनाइट क्या होती है सर? इग्नियस रॉक होती है। लाइम स्टोन, सैंड स्टोन क्या होता है? लाइम स्टोन, सैंड स्टोन जो होता है हमारे पास वो सेडिमेंट्री रॉक होता है, आप लोग को मालूम है सेडिमेंट्री होता है। मार्बल की बात करें तो मार्बल हमारे पास कैसा होता है? मेटामॉर्फिक होता है, ठीक है। तो ये हम लास्ट वीडियो में अपना देख चुके थे। क्लासिफिकेशन मैंने बेसिक से स्टार्ट किया था, अगर वो आपने क्लास नहीं देखी है तो स्ट्रॉन्गली रिकमेंडेशन रहेगा आप लोग को कि वो क्लास आप लोग को ज़रूर विजिट करनी है इस क्लास को देखने से पहले, क्योंकि वहाँ पर मैंने बेसिक डिस्कस किया है। अगर वो आप अच्छे से कर लोगे तो वहाँ पर आप लोग का ये क्लास आप लोग को आसानी से जो है वो समझ आ जाएगी, ठीक है। सबसे पहले बात करते हैं बिल्डिंग पियर्स की कि सर बिल्डिंग पियर्स क्या होता है, पहले हमको ये बताइए। तो बिल्डिंग पियर्स की अगर हम बात करें तो यहाँ पे भी मैंने आप लोग को इमेज की हेल्प से दिखा रखा है। ये आप देख सकते हो कि ऊपर आपका बीम है, बीम के जस्ट नीचे बीम का जो लोड है वो सीधे किस पे ट्रांसफ़र हो रहा है, पियर्स पे ट्रांसफ़र हो रहा है। पियर्स क्या कर देती है, उस लोड को सीधा आपका ग्राउंड पे क्या कर देती है, ट्रांसफ़र कर देती है। क्लियर। तो क्या बोल सकते हैं इसको, एक वर्टिकल मेंबर है। अगर आप बोलना चाहो बिल्डिंग पियर्स को डिफाइन करना चाहो क्या होगा, तो is a vertical load bearing member, एक वर्टिकल लोड बियरिंग मेंबर होता है which transfer load from beam to foundation, mainly is made up of RCC and in some cases it is made of stone. यानी कि जो हमारे पास बिल्डिंग पियर्स होता है मेनली जो बनाया जाता है वो तो हम आरसीसी का बनाते हैं, उसको तो हम आरसीसी का बनाते हैं, बट कहीं कहीं पर हमें देखा गया है कि इसको हम किसका बना देते हैं, अपना स्टोन का भी बना देते हैं। अब इसका काम क्या होता है सर, तो इसका काम होता है जो भी हमारे पास लोड आएगा, जो भी लोड ऊपर से हमारे पास बिल्डिंग है, बिल्डिंग है, बिल्डिंग का जो भी लोड आने वाला है वो लोड बीम पे आएगा। बीम का लोड कहाँ पे आएगा, पियर्स पे आएगा, और पियर्स फाइनली उसको कहाँ पे ट्रांसफ़र कर देगी, फाउंडेशन, और फाउंडेशन के थ्रू वो कहाँ पे ट्रांसफ़र हो जाएगा, हमारा सोइल में लोड जो है वो डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा। तो ये जो पियर्स बनाया जाता है, अभी अगर आप देखोगे तो मेनली आरसीसी का आपको देखने को मिलेगा, रेनफोर्समेंट सीमेंट कंक्रीट का। क्लियर। लेकिन अगर बनाना हो स्टोन का, अगर आपको बोले कि सर आपको स्टोन का ही बनाना है तो आप किस स्टोन को यूज़ करोगे, तो जाहिर सी बात है उस स्टोन को यूज़ करने वाले हो जिसकी स्ट्रेंथ बहुत ज़्यादा होगी, क्योंकि भाई ओवरऑल सारा लोड उसी पर आने वाला। तो जो हमारे पास यहाँ पे प्रीफर करी जाती है एज ए पियर्स, वो हमारे पास ग्रेनाइट स्टोन प्रीफर करी जाती है। तो granite is an igneous rock, जो कि एक इग्नियस रॉक होती है, साथ में it is hard and durable, hard होने के साथ साथ ड्यूरेबल भी होती है। Hence it is suitable for building piers, इसलिए हम इसको क्या कर लेते हैं, बिल्डिंग पियर्स के लिए यूज़ कर लेते हैं। तो इसका सही आंसर जो हो जाएगा हमारे पास वो ऑप्शन नंबर ए जो है वो बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। आप लोगों को भी अपना आंसर जो है वो कंटिन्यूसली करते रहना है, जो आप लोगों को लगता है कि इसका सही आंसर ये होगा वो भी आप लोगों को जो है अपना कमेंट बॉक्स में आंसर करते रहना है। क्लियर।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, क्योंकि हम 2013 तक के क्वेश्चन तो अपने कंप्लीट कर चुके हैं स्टोन के। अब आता है 2014 का मॉर्निंग शिफ्ट का एक क्वेश्चन है। इसमें बोल रहा है कि basalt stone is made, basalt stone is by nature. हमको बाई नेचर बताना है कि बेसाल्ट स्टोन जो होता है वो कैसा होता है, मेटामॉर्फिक होता है, वोल्केनिक होता है, प्लूटोनिक होता है या सेडिमेंट्री होता है। आप लोग अपना आंसर बताएंगे, आप लोग अपना आंसर बताएंगे, क्योंकि देखिए जो ट्रिक मैंने आप लोगों को बताई थी, गिरी बोल एंड डोल, गिरी ball and doll and trap in peg, trap in peg, तो जो पिग्मेटाइट थी, ट्रैप थी, डोलोमाइट थी, बेसाल्ट थी और जो ग्रेनाइट थी, वो सब की सब मैंने आप लोगों को कैसी बताई थी सर, इग्नियस रॉक बताई थी। यस और नो, इग्नियस रॉक बताई थी। अब यहाँ पे तो सर ऑप्शन में हमें दिया ही नहीं इग्नियस रॉक, तो आप बोल रहे हो सर मैंने आपको ये भी बताया था कि जो इग्नियस रॉक होती हैं हमारे पास, ये दो तरीके की होती हैं। कौन कौन सी होती हैं, एक तो एक्सट्रूसिव होती हैं, एक तो एक्सट्रूसिव होती हैं और दूसरी जो होती हैं वो कौन सी होती हैं, इंट्रूसिव होती हैं। एक्सट्रूसिव कौन सी होती हैं, जो सैलो डेप्थ पर आप लोग की क्या होती हैं, सॉलिडिफाई होती हैं, या फिर आप ये बोल सकते हो जो लावा या मैग्मा होता है अगर वो सैलो डेप्थ पर आप लोग का बहुत ऊपर ही क्या हो जाता है, कूल हो जाता है, कूल होने के बाद सॉलिड हो जाता है, तो आ, हमारा जो रॉक बनती है वो एक्सट्रूसिव रॉक बनती है। और जब हमारे पास लावा या मैग्मा कुछ अंदर जा कर के अर्थ की सरफेस के नीचे जा कर के क्या होता है, सेट होता है, तो उसको हम क्या बोलते हैं, इंट्रूसिव। और मैंने ये भी बताया था कि एक्सट्रूसिव जो होती है इसका दूसरा नाम क्या होता है, तो वोल्केनिक होता है, ये भी मैंने आप लोग को बताया था। और जो इंट्रूसिव होता है इसका जो दूसरा नाम होता है वो क्या बताया था, प्लूटोनिक बताया था। कौन सा बताया था, प्लूटोनिक, अगर आपको याद हो तो। तो जो हमारे पास वोल्केनिक होता है जिसको हम एक्सट्रूसिव बोलते हैं, तो अगर मैंने इसका एग्जाम्पल वहाँ पे आपको बताया तो इसको हम क्या बोलते हैं, बेसाल्ट। तो बेसाल्ट होती तो इग्नियस है, लेकिन इग्नियस को भी जब हम क्लासीफाई करते हैं इंट्रूसिव और एक्सट्रूसिव में, तो एक्सट्रूसिव वाली जो होती है वो बेसाल्ट होती है, ये मैंने आपको बोला था याद रखना। और जो ग्रेनाइट होता है, जो ग्रेनाइट होता है हमारे पास वो कैसा होता है, वो इंट्रूसिव होता है, जिसको हम प्लूटोनिक भी बोलते हैं। तो इसका सही आंसर जो हो जाएगा हमारे पास क्या हो जाएगा, वो एक्सट्रूसिव हो जाएगा। और एक्सट्रूसिव का ही जो दूसरा नाम होता है वो हमारे पास क्या होता है, वोल्केनिक होता है। तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर बी होगा। क्या होगा इसका सही आंसर, ऑप्शन नंबर बी। तो देखो क्वेश्चन कहाँ से पूछा है, पूछा तो बेसाल्ट को है और हमको पता भी है सबको कि बेसाल्ट इग्नियस होती है, बट इग्नियस के भी टाइप हम लोगों को ध्यान रखने हैं। क्लियर। चलिए यहाँ पे और आप मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ। देखिए हमारे पास जो इग्नियस रॉक होती है वो प्लूटोनिक होती है सर, और वोल्केनिक होती है। प्लूटोनिक की बात करें तो प्लूटोनिक या जिसको हम इंट्रूसिव भी बोलते हैं, तो जो इंट्रूसिव होती है, इंट्रूसिव आप लोग की जो होती है अर्थ के नीचे, ठीक है, काफ़ी हद तक नीचे जा कर के क्या होती है, कूल होती है। जो लावा या मैग्मा होता है वो कूल होने के बाद हमारी बनती है, और इसका एग्जाम्पल जो होता है वो ग्रेनाइट हमारे पास होता है। क्लियर। तो मैं इसको हाईलाइट करके यहाँ पे दे रहा हूँ आप लोग को एग्जाम्पल, ग्रेनाइट आपको इसका याद रखना है और इसका बेसाल्ट याद रखना है, क्योंकि ये एग्जाम में बहुत ज़्यादा पूछे जाते हैं। क्लियर। चलिए नेक्स्ट आ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास क्वेश्चन नंबर फोर्टीन।
यहाँ पे हमको क्या बोल रहा है क्वेश्चन नंबर 14 में, इसमें बोल रहा है कि granite is a rock that is by nature. जो ग्रेनाइट होता है वो हमको बताना है बाई नेचर कैसा होता है। इसका सही आंसर करेंगे, अभी मैंने एक्सप्लेन करा है बिल्कुल आप लोगों को, अपना आंसर करेंगे बिल्कुल। ग्रेनाइट देखिए, ग्रेनाइट की बात करें तो सर इग्नियस रॉक होता है। मैंने कहा हाँ भाई बिल्कुल इग्नियस रॉक होता है। सर इग्नियस रॉक दो तरीके का होता है बिल्कुल, एक सर इंट्रूसिव होता है और एक हमारे पास कौन सा होता है, एक्सट्रूसिव होता है। सर एक्सट्रूसिव वाले को हम क्या बोलते हैं, वोल्केनिक भी बोलते हैं। मैंने कहा बिल्कुल सही है। इंट्रूसिव वाले को हम क्या बोलते हैं सर, प्लूटोनिक भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं, प्लूटोनिक भी बोलते हैं। और मैंने आप लोगों को बताया कि इंट्रूसिव जो होता है, प्लूटोनिक जो होता है, इसका एग्जाम्पल कौन सा होता है, तो ग्रेनाइट होता है सर। जो हमारे पास वोल्केनिक होता है जिसको हम इंट्रूसिव भी बोलते हैं, उसका एग्जाम्पल क्या होता है सर, तो उसका एग्जाम्पल हमारा बेसाल्ट होता है। क्लियर। तो ये हमको ध्यान रखना है। तो यहाँ पे अब हम देखें तो ग्रेनाइट का ही अगर हम देखें तो हमारे पास इग्नियस रॉक नहीं था एग्जाम्पल, लेकिन उसके टाइप के हिसाब से प्लूटोनिक तो दे रखा था ना, तो सही आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। क्लियर है। तो जिन लोगों ने भी अपना आंसर ऑप्शन नंबर सी किया है उनका बिल्कुल ठीक है। अपने नोट्स बनाते चलेंगे, शॉर्ट नोट्स आपको बहुत हेल्प करेंगे एग्जाम में। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास question number 15, under heat and pressure granite can transform into. अब देखिए ग्रेनाइट जो होता है वो इग्नियस रॉक होता है और हमको मालूम है जो भी हमारे पास इग्नियस रॉक होती हैं और जो भी हमारे पास सेडिमेंट्री रॉक होती हैं, अगर इन सेडिमेंट्री रॉक और इग्नियस रॉक पर हमारा हीट और, अ, टेम्परेचर का जो प्रेशर होता है, हीट और प्रेशर का जो इफेक्ट होता है, वो इसको कन्वर्ट कर देता है किसमें, मेटामॉर्फिक रॉक में। किसमें कन्वर्ट कर देता है, मेटामॉर्फिक में। तो इग्नियस और सेडिमेंट्री से हमको पता होना चाहिए कि कौन सी रॉक से कौन सी मेटामॉर्फिक रॉक हमारी बनती है। तो वही मैं आज आप लोग को बताने वाला हूँ। इस क्वेश्चन में हम सारी रॉक्स अपनी देख लेंगे। पहले आप लोग इसका आंसर करोगे कि ग्रेनाइट जो होता है ये किस में ट्रांसफॉर्म हो जाएगा अगर उस पर हीट और प्रेशर का इफेक्ट देखने को मिले तो। बिल्कुल गाइस देखिए जिनका भी आंसर ऑप्शन नंबर डी है उनका बिल्कुल सही है। जो ग्रेनाइट होता है हमारे पास, ये ग्रेनाइट हमारा कन्वर्ट हो जाता है किसमें, जेनेसिस में। किसमें, जेनेसिस में ये हमारा कन्वर्ट हो जाता है। तो सही आंसर क्या हो जाएगा इसका, ऑप्शन नंबर डी। अब आपके दिमाग में आ सकता है सर इस तरह से तो हमारे पास बहुत सारी रॉक्स होती हैं, कुछ इग्नियस होती हैं, कुछ सेडिमेंट्री रॉक होती हैं, और, और वो दोनों ही क्या है कन्वर्ट हो जाती हैं किसमें, मेटामॉर्फिक रॉक में। तो एक बार हमको बताइए कि कौन सी रॉक किसमें कन्वर्ट होती है, तो चलिए देख लेते हैं। तो यहाँ पे मैं आप लोग को एक लिस्ट बना करके दे दे रहा हूँ, ठीक है, आप देख लेना। सबसे पहले हम बात कर ले रहे हैं, आ, किसकी बात करें, चलो ग्रेनाइट की बात कर लेते हैं। यहाँ पे लिख के दे रहा हूँ, ग्रेनाइट है, दूसरा बेसाल्ट है। ग्रेनाइट और बेसाल्ट दोनों ही कैसी हैं हमारे पास, इग्नियस रॉक हैं सबसे पहली तो। तो जब इन पर हीट और प्रेशर का इफेक्ट डाला जाता है तो ग्रेनाइट से जो बन करके आती है हमारी, वो तो बन करके आती है जेनेसिस, ठीक है, और जो हमारे पास बेसाल्ट है इससे बन करके आता है हमारे पास लेटेराइट। क्या बन के आता है गाइस, लेटेराइट। तो एक तो हमारे पास ये हो गया जो इग्नियस रॉक है जो हमारी कन्वर्ट होती हैं किसमें, मेटामॉर्फिक में। दूसरी होती है हमारे पास सर लाइम स्टोन है, दूसरा कलर का पेन ले ले रहा हूँ, ये सब आपको पीडीएफ में मिल जाएगा। लाइम स्टोन है, अगला जो है हमारे पास वो मड स्टोन है, ठीक है, मड स्टोन है, और उसके बाद सैंड स्टोन है, ठीक है। तो ये भी हमारे कन्वर्ट होते हैं। ये सब के सब कौन सी हैं सर? ये सब की सब हैं सेडिमेंट्री। ये किस में कन्वर्ट होती हैं? ये मेटामॉर्फिक में होती हैं। तो लाइम स्टोन को आपको मालूम है, लाइम स्टोन में कैल्शियम हमारा प्रीडोमिनेंट होता है, और जो मार्बल होता है उसमें भी हमारा कैल्शियम प्रीडोमिनेंट होता है। तो लाइम स्टोन किस में कन्वर्ट हो जाता है? मार्बल में। वैसे मड स्टोन की बात करें तो मड स्टोन किस में कन्वर्ट हो जाता है आप लोग का? स्लेट में। तो ये आप याद रखोगे, स्लेट आप लोग का मेटामॉर्फिक रॉक होता है, क्लियर। उसके बाद सैंड स्टोन, तो सैंड स्टोन आप लोग का किस में कन्वर्ट हो जाता है? क्वार्टजाइट में, ठीक है। किस में कन्वर्ट हो जाता है? क्वार्टजाइट में कन्वर्ट हो जाता है, क्लियर है। तो ये मैंने जो आप लोग को सेकंड बॉक्स बना करके दिया है, ये हमारे पास बन करके आया है किसका? सेडिमेंट्री का, और ये हमारे पास इग्नियस का, जो कन्वर्ट होती है किसमें? मेटामॉर्फिक में। ये सब की सब कौन सी? मेटामॉर्फिक रॉक। तो नाम बहुत एग्जाम इंपॉर्टेंट है मेटामॉर्फिक के, जैसे स्लेट है, मार्बल है, जेनेसिस है, लेटेराइट है, क्वार्टजाइट है, ये सब के सब बहुत इंपॉर्टेंट नेम है जो हमसे एग्जाम में बार बार पूछे जाते हैं, क्लियर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, next question, question number sixteen, quartzite and marble are by nature. तो हमको ये बताना है जो क्वार्टजाइट होता है और मार्बल होता है बाय नेचर ये कैसे होते हैं। ये भी SSC JE का क्वेश्चन है। वोल्केनिक होते हैं, प्लूटोनिक होते हैं, सेडिमेंट्री होते हैं, मेटामॉर्फिक। तो हमको अभी मैंने आप लोगों को बताया है कि जो क्वार्टजाइट हमारे पास होता है ये हमारा किससे बनता है? सैंड स्टोन से। किससे बनता है सर? सैंड स्टोन से बनता है। मार्बल जो होता है सर वो किससे बनता है? लाइम स्टोन से बनता है। मार्बल जो होता है वो किससे बनता है सर? लाइम स्टोन से बनता है। तो लाइम स्टोन से मार्बल और सैंड स्टोन से क्वार्टजाइट हमारे पास जब बन करके आता है, और लाइम स्टोन और जो सैंड स्टोन है दोनों ही हमारे पास सेडिमेंट्री रॉक हमारे पास होती हैं, तो जो कन्वर्ट हो रही है वो फाइनली कैसी होगी? मेटामॉर्फिक रॉक होगी। तो इसका सही आंसर जो हो जाएगा वो हमारे पास क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी जो है वो बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। तो जिन लोगों ने भी ऑप्शन नंबर डी को चूज़ किया है उनका बिल्कुल सही आंसर है, ठीक है। तो मेटामॉर्फिक रॉक अगर डिफाइन करना चाहें तो हम क्या बोल सकते हैं कि जो इग्नियस और जो हमारे पास सेडिमेंट्री रॉक होती हैं, जो प्री एग्जिस्टिंग रॉक होती हैं, जब हमारा इन पर हीट का प्रेशर, हीट का और प्रेशर का इफेक्ट अगर हमको देखने को मिलता है तो ये कन्वर्ट हो जाती हैं फाइनली किसमें? मेटामॉर्फिक रॉक में। और ऐसा नहीं है कि ये प्रोसेस हमारी एक दिन दो दिन में हो जाती है, सालों लगते हैं इसको प्रोसेस को कंप्लीट होने में, क्लियर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास, सेम क्वेश्चन रिपीट हो गया, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास क्वेश्चन नंबर सेवनटीन। तो क्वेश्चन नंबर सेवनटीन का जो ऑप्शन है वो लिखना भूल गया हूँ मैं यहाँ पे, तो लिख देंगे क्वेश्चन नंबर सेवनटीन के। यहाँ पे क्या बोल रहा है सबसे पहले देख लो, the natural bleeding, the natural bedding plane of stone and the direction of pressure is in stone masonry is. हमको क्वेश्चन में क्या बोल रहा है, हमको बोल रहा है कि जो हमारे पास नेचुरल जो बेडिंग प्लेन होता है स्टोन्स का, the and the direction of pressure, और जो डायरेक्शन होता है प्रेशर का डायरेक्शन ऑफ प्रेशर होता है इन द स्टोन मेसनरी वो हमको बताना कैसा होता है, ठीक है। तो ऑप्शन सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ कि ऑप्शन क्या क्या है, उसके हिसाब से आप लोग आंसर बताओगे। ए है आप लोग के पास, ऑप्शन नंबर ए है नॉर्मल होता है, ठीक है। ऑप्शन नंबर बी है हमारे पास पैरेलल होता है। ऑप्शन नंबर सी है हमारे पास एट थर्टी डिग्री होता है, थर्टी डिग्री के एंगल पर होता है। और ऑप्शन नंबर डी है हमारे पास फोर्टी फाइव डिग्री के एंगल पर होता है। जब हमारे पास नेचुरल बेडिंग प्लेन होता है स्टोन्स का, तो उसमें जो डायरेक्शन होता है प्रेशर का इन स्टोन मेसनरी वो हमको बताना है। तो अगर आप लोग के पास स्टोन है और स्टोन की आप मेसनरी बनाओ, ठीक है, इस तरीके से आप स्टोन मेसनरी बना लो, इस तरीके से हमने क्या है अपना स्टोन का मेसनरी बना लिया ये, ठीक है। स्टोन मेसनरी मतलब स्टोन की, स्टोन से आप लोगों को क्या करना है, जहाँ पे जैसे आप ब्रिक्स से करते हो सेम वैसे ही ब्रिक्स की जगह पर वहाँ पे हम क्या लगा देंगे स्टोन। तो यहाँ पर अगर आप देखो तो इसका जो वेट होगा वो डाउनवर्ड एक्ट करेगा। अब वेट अगर डाउनवर्ड एक्ट करेगा तो यहाँ पे हमको प्रेशर मालूम है, प्रेशर is equal to होता है वेट या फिर फोर्स अपॉन एरिया आप उसको कह सकते हो। तो वेट अगर डाउनवर्ड एक्ट कर रहा है हमारे पास तो प्रेशर किधर एक्ट करेगा, जाहिर सी बात है सर डाउनवर्ड एक्ट करेगा। तो प्रेशर अगर डाउनवर्ड एक्ट कर रहा है हमारे पास और ये हमारे पास ये जो बेड है इसको बेड मान ले रहे हैं हम, ये बेड है हमारे पास, इसको हम बोल दे रहे हैं बेड या फिर बेडिंग ऑफ स्टोन प्लेन, ठीक है। जो स्टोन प्लेन है उसका ये हमारे पास बेड है। तो एक बात बताओ, जो स्टोन का जो बेड है उसके किस तरीके से एक्ट कर रहा है, तो इसकी जब लाइन ऑफ एक्शन आप देखोगे तो दोनों के बीच में जब एंगल देखोगे तो 90 डिग्री का एंगल है। तो जो हमारे पास बेड है स्टोन का उसके जस्ट परपेंडिकुलर क्या है हमारे पास एक्ट कर रहा है क्या, प्रेशर। तो हमको मालूम है कि हम अपना फिजिक्स के केस में या फिर हम अपना इंजीनियरिंग केस में जो चीज़ हमारे पास परपेंडिकुलर होती है उस परपेंडिकुलर को हम क्या बोलते हैं अपना नॉर्मल, उसको हम क्या बोलते हैं अपना नॉर्मल बोलते हैं। तो यहाँ पे जो हमारे पास प्रेशर होगा, प्रेशर की जो डायरेक्शन होगी स्टोन मेसनरी के केस में तो वो कैसी होगी, नॉर्मली होगी। तो सही आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। क्लियर है, इस चीज़ को आप ध्यान रखेंगे। अच्छा, एक और केस हमारे पास हो सकता है, दूसरा केस क्या हो सकता है हमारे पास, तो ये तो मैंने आप लोगों को बता ही दिया, जो हमारे पास ये केस है फर्स्ट केस है जिसमें हमारे पास ये बेड था और ये हमारे पास इसका वेट डाउनवर्ड एक्ट कर रहा था, तो प्रेशर भी हमारा कैसा लगेगा, डाउनवर्ड लगेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास क्वेश्चन नंबर 18, इसका आंसर बताएंगे। The process of providing smooth face and regular face to stone is known as. देखिए जब हमारे पास क्या होता है, स्टोन होती है, रॉक्स होती है, ठीक है, उस रॉक को हम ट्रांसफॉर्म करते हैं किसमें, स्टोन में, ठीक है, हम उसको कन्वर्ट करते हैं किसमें, स्टोन में। हम उसको प्रॉपर अपना जैसे रिक्वायरमेंट होती है उसके हिसाब से हम उसको तोड़ लेते हैं, ठीक है। तो जो रॉक्स है, रॉक से जो हम स्टोन निकाल रहे हैं, जो पीसिंग हमने उसकी करी है प्रॉपर तरीके से, तो उसको बोल रहा है कि उस प्रोसेस का नाम क्या होता है। The process of providing smooth face and regular face, जो स्मूथ और रेगुलर फेस हमको मिल रहा है स्टोन का, उसको हम क्या बोलते हैं, उसको हम क्वेरिंग बोलते हैं, सीजनिंग बोलते हैं, या फिर पिचिंग बोलते हैं, या ड्रेसिंग बोलते हैं। इसका सही आंसर बताएंगे आप लोग, इसका सही आंसर क्या हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 18 का।
बिल्कुल गाइस, इसका सही आंसर हो जाएगा हमारे पास ऑप्शन नंबर डी। जिन लोगों ने भी आंसर ऑप्शन नंबर डी किया है वो बिल्कुल सही है। देखो ड्रेसिंग का मतलब ही ये होता है कि जो भी चीज़ें इरेगुलर वे में है उसको रेगुलर कर दिया जाए, ठीक है। अगर कोई भी चीज़ स्मूथ नहीं है तो उसको क्या कर दिया जाए, स्मूथ कर दिया जाए। तो ड्रेसिंग हमारी करी जाती है, अलग अलग तरीके के यहाँ पे इक्विपमेंट होते हैं हमारे पास, उन इक्विपमेंट की हेल्प से हम करते क्या हैं अपना, जो हमारे पास इक्विपमेंट होते हैं उन इक्विपमेंट की हेल्प से हम करते क्या हैं, उसको प्रॉपर तरीके से अपनी उसकी ड्रेसिंग कर देते हैं, प्रॉपर तरीके से हम उसको स्मूथ कर देते हैं। अब सर क्वेरिंग क्या होता है, सीजनिंग क्या होता है, पिचिंग क्या होता है, तो एक बार इनकी हम बात कर लेते हैं, ठीक है। तो क्वेरिंग का मतलब क्या होता है, क्वेरिंग का मतलब होता है हमारे पास जो हमारे पास रॉक है, जो हमारे पास रॉक है उस रॉक से जब हम अपनी स्टोन निकालेंगे तो अगर हम उसको प्रॉपर फेस दे रहे हैं तो हम उसको बोल देंगे ड्रेसिंग, और जब हम उसको निकाल रहे हैं, तोड़ करके रॉक को हम कन्वर्ट कर रहे हैं स्टोन में, तो उस प्रोसेस को हम क्या बोलते हैं अपना क्वेरिंग। तो क्वेरिंग क्या होती है, और जो रॉक होती है उस रॉक से एक्सट्रैक्ट करना, ठीक है, उस रॉक को एक्सट्रैक्ट करना कहाँ से, ग्राउंड से। ग्राउंड से आप बोल सकते हो जहाँ पे वो जमा हुआ था, जो मैग्मा था हमारे पास या जो लावा था वो जहाँ पे कूल हुआ था, कूल होने के बाद सॉलिड हुआ था, उस वहाँ से अपनी रॉक्स निकालना या स्टोन निकालना हमारे पास क्या कहलाता है, क्वेरिंग कहलाता है। सीजनिंग की बात करें सर, सीजनिंग क्या होता है, तो सीजनिंग हमारे पास होता है जो हमारे पास टिम्बर होता है, वुड होता है, ठीक है, टिम्बर या वुड में जो हमारे पास सैप प्रेजेंट होता है, ठीक है, सैप आपको मालूम होगा मॉइस्चर होता है, लिक्विड होता है जो एक टिम्बर के अंदर प्रेजेंट होता है। तो जब हम उसको रिमूव करते हैं तो उसको रिमूव करने की जो प्रोसेस होती है उसको हम क्या बोल देते हैं अपना, उसको हम सीजनिंग बोल देते हैं, क्लियर। और ड्रेसिंग मैंने आप लोगों को बता ही दिया कि ड्रेसिंग आप लोग का क्या होता है। हाँ, क्वेरिंग क्या होता है आप देख सकते हो यहाँ से, क्वेरिंग क्या होता है, साथ में सीजनिंग क्या होता है, ड्रेसिंग क्या होता है। तो यहाँ पे देखो आपको लिखा हुआ है जो सैप होता है वो रिमूव कर देते हैं, और जो रॉक से एक्सट्रैक्ट करते हैं उसको हम क्या बोलते हैं, क्वेरिंग बोलते हैं। ड्रेसिंग क्या होता है, प्रॉपर उसको शेप साइज देना हमारे पास जो स्टोन है उसको हम क्या बोलते हैं अपना ड्रेसिंग बोल देते हैं। और बात करें स्टोन पिचिंग की, तो स्टोन पिचिंग आप लोग के पास क्या होती है, टेक्निक होती है जो technique that involve interlocking large stone and placement of stone on sloped surface. तो स्टोन एक ये भी प्रोसेस होती है कि हम जो टेक्निक बोल सकते हैं किसकी, जो स्टोन है हमारे पास उनको इंटरलॉक करना, एक दूसरे के साथ ज्वाइन करने की प्रोसेस होती है जहाँ पर हमारे पास स्लोप सरफेस होती है, उसको स्टोन पिचिंग बोल देते हैं। और साथ में stone pitching is used for erosion protection of, जो हमारे पास स्लोपी एरिया होता है उस स्लोपी एरिया को इरोजन से बचाने के लिए कि वहाँ पर किसी भी तरीके का इरोजन ना हो, उससे बचाने के लिए हम क्या करते हैं, अपनी स्टोन पिचिंग करते हैं। क्लियर, ये चीज़ आप ध्यान रखेंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, question number 19। Question number 19 क्या बोल रहा है, following stone is suitable for damp proofing. अगर कहीं पे हमको डैम्प प्रूफिंग करनी है, आपको मालूम है डैम्प क्या मतलब होता है मॉइस्चर से, कि अगर कहीं पर हमको मॉइस्चर देखने को मिल रहा है और उस मॉइस्चर से हमको प्रोटेक्शन चाहिए, उससे प्रूफिंग चाहिए, तो उसके लिए हमारे पास कौन सी जो स्टोन है वो ज़्यादा सुटेबल होगी, स्लेट, लेटेराइट, मार्बल या ग्रेनाइट। इसका सही आंसर आप लोग बताएंगे। क्वेश्चन नंबर 19 का सही आंसर क्या होगा।
तो ग्रेनाइट तो हमने देखा था कि जो लोड हमारा ट्रांसफ़र होता है उसके पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी अच्छी होती है, जो पियर्स में हम इसको अपना यूज़ कर लेते हैं। लेकिन जब बात हो किसकी, डैम्प प्रूफिंग की, तो डैम्प प्रूफिंग के केस में हमारे पास जो मॉइस्चर कंट्रोल की टेक्निक आप इसको बोल सकते हो कि सर डैम्प प्रूफिंग होता क्या है, तो जो मॉइस्चर होता है उस मॉइस्चर को कंट्रोल करने की जो टेक्निक होती है हमारे पास उसको हम क्या बोलते हैं, अपना डैम्प प्रूफिंग बोलते हैं। और उसके लिए जो सुटेबल होता है हमारे पास वो कौन सा होता है, स्लेट होता है। क्योंकि स्लेट जो होता है आप लोग के पास एक मेटामॉर्फिक रॉक होता है। कैसा होता है, मेटामॉर्फिक रॉक हमारे पास होता है। और ये आप लोग का क्या होता है, मॉइस्चर को प्रिवेंट करने के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी अच्छा होता है जो स्लेट होता है। ठीक है, अब बात कर लेते हैं डैम्प प्रूफिंग की और डिटेल में हम इसको देख लेते हैं। तो देखिए डैम्प प्रूफिंग क्या होता है। Damp proofing in construction is a type of moisture control technique applied to a building walls, floors and roofs to prevent moisture from the passing into the interior space by using damp proofing material. तो जो हमारे पास चाहे वॉल्स हो, चाहे फ्लोर हो, चाहे रूफ हो, अगर वहाँ पर हमको मॉइस्चर देखने को मिलता है तो उस मॉइस्चर को कंट्रोल करने की जो टेक्निक होती है उसको डैम्प प्रूफिंग टेक्निक हम बोल देते हैं। और ये जनरली इंटीरियर स्पेस में हमको देखने को मिलती है। तो डैम्प प्रूफिंग मटेरियल कौन-कौन से हो सकते हैं हमारे पास जो हम यूज़ करते हैं अपना, तो एक हमारे पास फ्लेक्सिबल मटेरियल होते हैं, लाइक हमारे पास क्या होता है, ब्यूटिल रबड़ होता है, रबर आप बोल सकते हो, हॉट बिट्यूमिन होता है, प्लास्टिक सीट्स होती हैं, ये यूज करे जाते हैं। सेमी रिजिड मटेरियल की बात करें तो जो हमारे पास मैस्टिक एसफेल्ट होता है उसको हम अपना यूज़ कर लेते हैं। रिजिड मटेरियल की बात करें तो इम्परवियस ब्रिक्स होती हैं, स्टोन्स होती हैं, स्लेट्स होती हैं, सीमेंट मोर्टार होता है और सीमेंट कंक्रीट होती है हमारे पास पेंटेड विद बिट्यूमिन। जो सीमेंट कंक्रीट होती है अगर उसको हम बिट्यूमिन से पेंट कर दें तो उसको भी हम अपना क्या है यूज़ कर लेते हैं as a damp proofing material. तो इस तरीके से हमारे पास जो है हम बोल सकते हैं कि जो फ्लेक्सिबल, सेमी रिजिड और रिजिड मटेरियल हमारे पास होते हैं। और जो सुटेबल होता है हमारे पास वो कौन सा होता है, स्लेट जो होता है वो ज़्यादा सुटेबल हमारा माना जाता है। तो गाइज़ आज की वीडियो में मैं इतने ही क्वेश्चंस रख रहा हूँ क्योंकि थोड़े तबीयत मेरी सही नहीं हो रही है। तो कल से क्या होगा कि तबीयत जैसे ही नॉर्मल हो जाएगी तो मैं आप लोग को क्या पूरे वन आवर का जो है वो लेक्चर दूंगा, जो SSC JE के प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन है, आप लोग की भी डिमांड आई थी, तो टेंशन ना लो आप, पूरा वन आवर का आप लोग को क्या है क्लास मिलेगी जो प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन है उसकी। उससे अलग आप लोग को SSC JE की अगर कंप्लीट प्रिपरेशन आप चाह रहे हो तो लक्ष्य बैच हमारा चल रहा है, जिसमें आप लोग को कंप्लीट पैकेज जो है वो ट्रिपल नाइन रुपीज़ में मिल जा रहा है, जिसमें वीडियो, पीडीएफ और जो टेस्ट वो सारी चीज़ें आप लोग को यहाँ पर देखने को मिल जाएंगी। तो अगर आप प्रिपरेशन करना चाह रहे हो तो कर सकते हो। यहाँ पे सेवन टू एट सब्जेक्ट हमारे जो हैं वो कंप्लीट हो चुके हैं। बाकी अभी इस समय हमारा सोइल चल रहा है, ठीक है, और रीजनिंग भी ऑलमोस्ट हमारी कंप्लीट होने वाली है, तो आप विजिट कर सकते हो। लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। कोई भी अगर दिक्कत आती है तो eight zero double seven two eight three five three eight पर भी आप लोग कॉन्टैक्ट कर सकते हो अगर आप लोग की कोई भी क्वेरीज वगैरह रहती हैं तो। तो thank you so much guys for watching this video. Video कैसी लगी लाइक करके, कमेंट करके, शेयर करके ज़रूर बताइए। अपने दोस्तों को शेयर कीजिए, उनकी भी हेल्प होगी और थोड़ा मेरी भी हेल्प हो जाएगी। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।
तो दोस्तों एक इम्पोर्टेंट अनाउंसमेंट है आप लोग के लिए, अगर आप civil engineering के सभी सब्जेक्ट मेरे साथ जुड़ करके कंप्लीट करना चाहते हो तो हमारा कोर्स चल रहा है civil engineering का one liner plus concept course, जिसमें मैंने आप लोगों को सोइल मैकेनिक्स की तरह सभी सब्जेक्ट्स कंप्लीट किए हुए हैं डिटेल एक्सप्लेनेशन के साथ। जो एग्जाम में पॉइंट्स पूछे जाते हैं वो मेनली मैंने आप लोग के लिए फोकस किए हैं। यहाँ पे बेसिक टू एडवांस डिस्कस किया है, प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस भी मैंने आप लोगों के साथ डिस्कस किए हैं। और ये सभी एग्जाम के लिए आपका कोई भी ऑल इंडिया AJE एग्जाम हो उसमें आप इस कंटेंट को कंप्लीट करके बैठ सकते हो, डेफिनेटली आपको यहाँ पे सक्सेस मिलेगी। और आपको मालूम ही है कंटेंट ही है हमारी पहचान। बाकी मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया अपने एप्लीकेशन का, vip civil guru का कॉन्टैक्ट नंबर ये है, आप यहाँ पे कॉन्टैक्ट करके हमसे कोई भी इन्फॉर्मेशन लेना चाहें तो ले सकते हैं कोर्स के रिगार्डिंग अगर कोई क्वेरीज हैं तो। साथ में civil engineering की बर्निंग प्रॉब्लम होती है कि हमें जो क्वेश्चंस हैं वो सब्जेक्ट वाइज तो मिल जाते हैं लेकिन चैप्टर वाइज क्वेश्चंस नहीं मिलते, तो उसी प्रॉब्लम को सॉर्ट आउट करते हुए सुदर्शन बैच हमने लॉन्च किया है, जिसमें पच्चीस हज़ार हम प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस अपने डिस्कस कर रहे हैं जो कि अलग अलग एग्जामिनेशंस के हैं। और इसकी जो कोर्स की वैलिडिटी है वो 2.5 ईयर के लिए, और यहाँ पर ये जो कोर्स आपको मिल रहा है 2.5 ईयर के लिए वो वन रुपी पर डे में क्वेश्चन प्रैक्टिस करने को आपको यहाँ पे मिल रहा है। तो ढाई साल के लिए कोर्स है, एक रुपये पर डे में यहाँ पर आप लोगों को क्वेश्चन प्रैक्टिस करने को मिल रहा है। तो अभी इस कोर्स का प्राइस बहुत कम चल रहा है, seven hundred ninety nine rupees only है। तो यहाँ पर एक रुपये से भी कम में आप लोग को ये मिल जा रहा है। बाकी गुप्ता एंड गुप्ता बुक का अगर कंप्लीट वीडियो पीडीएफ सॉल्यूशन चाहिए तो वो भी आप लोग को एप्लीकेशन पे मिल जाएगा, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाउनलोड कर लीजिए। कोई क्वेरीज हो कोर्स से रिलेटेड, कोई दिक्कत आ रही हो आपको ज्वाइन करने में, तो यहाँ पर आप कॉन्टैक्ट कर सकते हैं।
कोई भी सपना साकार करने के लिए सबसे जरूरी है सही कोच का होना। चुनिए vip civil guru को और करें अपने ऑल इंडिया JEE exams का सपना साकार। Download the app now.